इस सर मैंने SRFTi और FTII का , जो jit होता है उस में बैठा था लेकिन मैंने क्रेक नहीं कर पया fever क्यों क्रेक नहीं कर पया ? on कि क्रेकम हो उसके ही रिजन मैं बताओऊँ गा उसके पहले मैं मैं बताओंगा मैंने exam के पहले जो student से, जो एक student से बात करी थी तो उन्होंने क्या से बताए था कि ऐसे paper करना चाहिए फिर मैं बता हूंगा कैसे मैंने paper की और आखर में क्या कमी रहे गई पहले तो syllabus जो है, exam pattern जो है और question pattern जो है, यह सब कुछ website में available है वो previous years जो कोशन पर पढ़ा है वो जान लीजिए उसका objective कैसा आता है उसका subject की कोशन कैसा आता है यह अब नहीं से देख लीजिए और पढ़ लीजिए जान लीजिए फिर मैंने बात करी थी सबने बताया था you have to know all the things related to cinema मतलब वाल्ट सिनमा के बारे में जाना चाहिए इंडियन सिनमा के बारे में जाना चाहिए हिस्ट्री जाना चाहिए और बहुत सरे बंदे ने मुझे ऐसे बोला था कि मुभी देखो मुभी देखो वाल्ट सिनमा जितना है सब लीजिए देख लो और फिर अनलेसिस करो कैसे उन्होंने शॉट है तो मैंने इसके दवरान बहुत सारे वाल्ट मुवी देख लिया था फिर मैंने partner years के question जो है वो सारे क्वόफि इसको मैंने पढ़ा था जो सब छेक्ड वह, मीरे खुद की लेंगीच में मैंने, लिक के पैकिज चिया था बहुत सरे मुवी देखा मैंने, लेकिन ए सब कुछ देखने के बाद भी मैं دेने गया था, मैंने जो सब्जेक या एक सल में वो आज रहेगा विबसाइट में तो जो 30 मार्स होता है MCQ के लिए उसमें मैंने करीब मैक्सिमम कितना होगा 12 से 15 में मैंने कर लिया राइट किया और बाकि जो सारे थे वो नेगिटिव मार्क नहीं रहता है मैंने कर दिया था लेकिन वो ठीक हुआ नहीं मेरे ख्याल से क्योंकि मैंने जो साब्जेक्टिव लिखा था तो वो उसमें मैं सचेसफ़ाइट था वो 70 म मार्क होता है तो मुझे लगा है कि उसमें मैंने 40 कर लिया और बाकि जो 30 मार्क हैं उनमें से मुझे बस 10 मार्क आया मेरा स्कोर था 50 और मेरा पारसेंटाइल था था 5 पंच साम्थि और जिन्होंने क्राक किया उसका पारसेंटाइल एस 90 के उपर ही रहेगा और जो बंदा 62 क किया तो मैंने उससे बात करी थी कि उस से करीबन 25 की यूँ था वह राइट कर लिया था थिक किया था, मेरे चोक आपी रहे गए थी 2 है थी 10 तू बाद खाया था 20 तो 15 का दिफरेंस हो गया मेरा मार्क था 50 और उसका मार्क था 62 वह न्यां कर लिया और ठाहर आलींटाइशन अगर आप 30 में 25, at least 25 आप कवर कर पाओ के तो ही ओरिंटेशन के लिए सिलेक्ट होने का सम्भब बना है You have to score at least 25 out of 30, then you can crack the examination Provided that you did well in your subjective also So subjective के लिए पिछले जितने सारे questions से वो अपनी language में आप प्रैक्टिस करते रहो, लिखते रहो, ठीक है और जो objective है उसके लिए आपको सब कुछ हमना चाहिए सब कुछ मतलब film history, painting, art, dance and everything related to art As well as the world art history, then you could take the examination otherwise not Prepare well and hard, अगर आपको ऐसे लगे कि आपने बहुत सरे पिपार कर ली लेकिन वो बात कभी सही नहीं होता है जब तक न आप क्रैक्ट कर पाओ एक सल अभी भी time है तो एक सल में प्रैक्ट कर लेशे जहंग से तो अगले सल हो सकत है कि आप क्रैक्ट कर पाओ गया नहीं तो समा बना नहीं है थांक्स